Very good morning to all my dear students. आज की Company Law की क्लास में हम वेकेशन से पहले हमने दिवाली ब्रेक से पहले हमने डायरेक्टर्स जो हमारा चैप्टर है वो स्टार्ट करा था। डायरेक्टर्स पार्ट फर्स्ट हमने कंप्लीट कर लिया था। आज हम कंटिन्यू कर रहे हैं डायरेक्ट उसी टॉपिक को director part two. Methods of appointment of directors. Methods of appointment of directors की अगर हम बात करें कि संचालकों की नियुक्ति की क्या विधियाँ होती हैं उसको देखते हैं। इसको हमने टोटल सिक्स पॉइंट्स में डिवाइड करा है, जिसमें पहला पॉइंट है प्रथम संचालकों की नियुक्ति, appointment of first director. Second है कंपनी सदस्यों द्वारा नियुक्ति, कंपनी के सदस्यों के मेम जो होते हैं या कंपनी के जो सदस्य होते हैं या जो कंपनी खुद कर सकती है, कंपनी या कंपनी के सदस्य द्वारा नियुक्ति करी जाती है। प्रथम साधारण सभा में नियुक्ति होती है या फिर जो प्रथम वार्षिक साधारण सभा होती है, एनुअल जनरल मीटिंग, उसमें नियुक्ति करी जाती है। थर्ड आता है संचालक मंडल द्वारा नियुक्ति, जिसमें हम देखते हैं जिसको हम संचालक मंडल है जो है वो चार तरीके के संचालक को नियुक्त कर सकता है। अतिरिक्त एडिशनल, सॉरी अतिरिक्त हो गया हमारा एडिशनल, फिर हो गया वैकल्पिक अल्टरनेट, फिर appointment to fill up casual vacancy, आकस्मिक रिक्त पर नियुक्ति, और नामांकित संचालक जिसको अपन बोलते हैं नॉमिनी डायरेक्टर। फिर आता है अपॉइंटमेंट बाय प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेटिव, अनुपातिक प्रतिनिधित्व द्वारा नियुक्ति, अधिकरण के आदेश से नियुक्ति, appointment by the order of tribunal and केंद्र सरकार द्वारा नियुक्ति, appointment by the central government. ठीक है, तो हम इसमें पहला लेते हैं अपॉइंटमेंट ऑफ फर्स्ट डायरेक्टर। अब फर्स्ट डायरेक्टर वो डायरेक्टर्स होते हैं जो कि, जो कि सब्सक्राइबर्स होते हैं मेमोरेंडम के और जो कि इंडिविजुअल हैं जी, और उन्होंने मेमोरेंडम के अंदर एज ए सब्सक्राइब अभिदाता सिग्नेचर करे हैं, तो इसके अंदर हम फर्स्ट डायरेक्टर उन्हीं को मानते हैं। ये जो फर्स्ट डायरेक्टर हैं ये कंपनी की जब पहली साधारण सभा होगी तब तक नियुक्त रहते हैं और उस पहली साधारण सभा में होने के बाद नए डायरेक्टर्स का अपॉइंटमेंट करा जाता है। और ये ज़रूरी नहीं है कि वो फर्स्ट एनुअल जनरल मीटिंग हो तब रिटायर हो, इसलिए पहली, पहली साधारण सभा में फर्स्ट डायरेक्टर को हटा के नए डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट किया जा सकता है। और जो ओपीसी है, ओपीसी के अंदर जो इंडिविजुअल मेंबर है वो ही डायरेक्टर माना जाता है। फिर आता है अपॉइंटमेंट बाय मेंबर्स और कंपनी। अब अपॉइंटमेंट जो, जो सदस्य के द्वारा या कंपनी के द्वारा किया जा सकता है। जो पहली annual general meeting, first general meeting होगी, उसके अंदर जो मेंबर्स हैं कंपनी के वो एंटाइटल्ड है अपॉइंट करने के लिए डायरेक्टर्स को। अ, उसके साथ साथ अ, जो appointment subject to retirement by rotation, कुछ डायरेक्टर्स ऐसे भी अपॉइंट किए जाते हैं जो कि रोटेशन से रिटायर होते हैं। अब जो टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर्स हैं उसके दो तिहाई उसका टू थर्ड जो हिस्सा होगा, मान लीजिए total number of directors nine है तो उसका दो तिहाई हो जाता है छः तो छः डायरेक्टर्स ऐसे होंगे जो कि रोटेशनल डायरेक्टर होंगे या रिटायरमेंट बाय रोटेशन उनका किया जाता है। अब उसके साथ साथ कंपनी जो वन थर्ड हिस्सा होगा वो कौन से डायरेक्टर्स होंगे? नॉन रोटेशनल डायरेक्टर्स होंगे। उसके retirement and reappointment of first annual general meeting and subsequent general meeting. अब जो फर्स्ट एनुअल जनरल मीटिंग हो रही है उसमें uh, जो डायरेक्टर्स हैं उनका या जो सब्सिक्वेंट जनरल मीटिंग्स आगे होंगी उनका अपॉइंटमेंट, उनका रिटायरमेंट और रीअपॉइंटमेंट कर दिया जाता है। मान लीजिए किसी भी कंपनी में छः या सात रोटेशनल डायरेक्टर्स हैं, ठीक है, टोटल नंबर का में से छः या सात, तो उसमें एटलीस्ट तो इसका जो वन थर्ड होगा वो रिटायर होगा एनुअल जनरल मीटिंग में। अब appointment by board of directors, board of directors के द्वारा अपॉइंटमेंट किया जाता है। मैंने आपको बताया अभी एडिशनल डायरेक्टर्स होते हैं जिसको हम अतिरिक्त संचालक कहते हैं। एडिशनल डायरेक्टर्स जो हैं वो आ, जब कंपनी अपॉइंट करती है, जब कंपनी को ऐसा लगता है कि हमें और डायरेक्टर्स की ज़रूरत है। अल्टरनेट डायरेक्टर्स होते हैं वो जो बोर्ड सॉरी बोर्ड अपॉइंट करता है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, अगर कोई एबसेंट होता है अपनी जगह से, लेकिन उसकी जो एब्सेंस है किसी डायरेक्टर की थ्री महीने से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और उसका रीज़न है वो इंडिया से बाहर गया हुआ है। नेक्स्ट है directors for filling up casual vacancy. Casual vacancy जो होती हैं उसके लिए हम ये कहते हैं कि अगर कोई भी आकस्मिक ऐसा कोई ज़रूरत पड़ गई है डायरेक्टर की और वो नहीं अवेलेबल है तो उसके लिए क्या किया जा सकता है, जनरल मीटिंग के, के अंदर आ, उसकी टर्म पीरियड से पहले अगर वो चला गया कोई कैजुअलिटी की वजह से तो उसका अपॉइंटमेंट किया, नए डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट किया जा सकता है। नेक्स्ट है nominee director. Nominee director, such director is appointed by the board if any person is nominated by the institution और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के द्वारा बोर्ड कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट का रिप्रेजेंटेटिव अगर है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का तो उसको एज ए डायरेक्टर रख सकता है। नेक्स्ट है अपॉइंटमेंट बाय प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेटिव। अब इसके अंदर आप जब अपनी बुक में देखेंगे तो बुक के अंदर आपके दो फॉर्मूलाज दे रखे हैं, आपको वो देखने हैं। फॉर्मूलाज की अगर बात करें तो ये प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेटिव्स निकालते हैं कि कितने लोग वोट कास्ट कर रहे हैं, वोट दे रहे हैं और टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर्स कितने इलेक्ट करने हैं। तो इसके अंदर पहला मेथड आता है under the single transferable vote system और सेकंड आता है under the cumulative voting system. जो पहला मेथड जो है उसके अंदर under the single transferable vote of system, जिसके अंदर हम निकालते हैं, जैसे फॉर्मूला है इसका total number of vote cast, कितने टोटल नंबर ऑफ, मान लीजिए पंद्रह सौ वोट डले और पद जो है वो डायरेक्टर के पाँच है, तो पंद्रह सौ डिवाइडेड बाय फाइव, और जब आप इसको करेंगे, इसको सॉल्व करने के बाद प्लस वन करेंगे तो टू फिफ्टी प्लस वन आ जाएगा टू फिफ्टी वन। अब जो फाइव कैंडिडेट्स हैं जिसने टू फिफ्टी वन जो है वोट्स अगर जिनको स्टार्टिंग में मिल गए हैं वो कौन होंगे, वो सेलेक्टेड डायरेक्टर्स कहलाएँगे, ठीक है। फिर आता है under the cumulative voting system. Cumulative voting system के अंदर होता है कि a member is entitled to, to one vote for every share. हाँ, जितना उसके पास शेयर्स हैं उसके अकॉर्डिंग वो क्या करता है, वोट डालता है। If the member has hundred shares, the member of, the number of votes to be elected is five. It has to be entitled to cast five hundred votes, ठीक है। तो नंबर ऑफ डायरेक्टर्स कितने इलेक्ट करने हैं, पाँच। तो अब पाँच डायरेक्टर इलेक्ट करने हैं और उसके पास कितने शेयर्स के मालिक है वो हंड्रेड। तो अब पाँच डायरेक्टर्स के लिए उसके पास वो फाइव हंड्रेड वोट्स डाल सकता है। फिर आता है appointment by order of the tribunal. अब order of the tribunal court जो है वो अगर ऑर्डर कर दे तो, आ, यहाँ पर डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट कर दिया जाता है। फिर है अपॉइंटमेंट बाय सेंट्रल गवर्नमेंट। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है कि इस कंपनी के अंदर, आ, इस डायरेक्टर की ज़रूरत है, यहाँ पर ऑल the, अगर कंपनी के सारे के सारे डायरेक्टर्स अपनी पद छोड़ देते हैं या डिसक्वालीफाई हो जाते हैं और उनकी एब्सेंस और प्रमोटर नहीं है वहाँ पर, ठीक है, अगर प्रमोटर नहीं है तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है कि वो, आ, डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट कर सकती है। नेक्स्ट आता है appointment and reappointment of rotational director. Rotational director means directors जो कि रोटेशन से रिटायर होते हैं। पहला पॉइंट हम देखते हैं appointment at the first general meeting. जो फर्स्ट जनरल मीटिंग है उसके अंदर अपॉइंटमेंट किया जाता है। मान लीजिए एक कंपनी के अंदर नाइन डायरेक्टर्स हैं बोर्ड के अंदर, तो जो छः डायरेक्टर्स हैं वो कौन से डायरेक्टर होंगे, जो कि रिटायर बाय रोटेशन कहलाएँगे। नेक्स्ट आता है one third of the directors to retire by rotation. अब इसमें से मान लीजिए छः डायरेक्टर्स थे, उसमें से एक तिहाई जो है वो रिटायर होंगे जब भी कंपनी की एनुअल जनरल मीटिंग होती है। लेकिन अगर छः की जगह ये पाँच नंबर होता तो नियरेस्ट जो होगा, वन थर्ड का नियरेस्ट जो होगा, या पाँच या सात होता तो नियरेस्ट वैल्यू हम निकाल कर उसको वन थर्ड की उसके अकॉर्डिंग हम करते हैं। जैसे मान लीजिए पाँच रोटेशनल डायरेक्टर है तो आ, दो रिटायर बाय रोटेशन होंगे, और अगर सात भी होंगे तो भी टू रिटायर बाय रोटेशन होंगे एनुअल जनरल मीटिंग में। अब नेक्स्ट है फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। अब जो पहले जिसने पद धारण किया है उसी को रिटायर करा जाता है। Next retirement on due date of AGM. जब भी एजीएम होगी उस तारीख को ड्यू डेट जो भी आ रही है उस दिन ये रिटायर होते हैं। नेक्स्ट है filling the casualty, reappointment and appointment of fresh person. At the annual general meeting at which the director retire, the company may fill the vacancy by appointing the, the retiring director and same other fresh person in his place.
अगर लगता है कि एनुअल जनरल मीटिंग हो रही है तो डायरेक्टर अगर रिटायर होता है तो कंपनी जो वैकेंसी हुई है तो रिटायरिंग डायरेक्टर की जगह उसकी जगह नए व्यक्ति को लगा सकती है। ये फिलिंग द वैकेंसी रहता है। नेक्स्ट है deem represent deem reappointment the the vacancy create जब हुई है, ठीक है, रोटेशनल डायरेक्टर की, तो it shall be filled up by some by the same annual general meeting में उसको फिल करा जाएगा। अब है appointment of directors by board. अभी मैं हमने इसको शॉर्ट में पढ़ा था। एडिशनल डायरेक्टर्स हैं, मैं अभी आपको बताया एडिशनल डायरेक्टर्स कंपनी के बोर्ड, अगर कंपनी का आर्टिकल अगर उसको कंपनी को अलाउ करता है तो कंपनी एडिशनल डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट कर सकती है। uh, उसके साथ साथ जनरल मीटिंग में अपॉइंटमेंट करा जाता है। वो uh, जो व्यक्ति है ऑफिस होल्ड करके रखता है जब तक नेक्स्ट एनुअल जनरल मीटिंग नहीं होती है। और जो एडिशनल डायरेक्टर्स जो they can together with the other director must not exceed the maximum strength fixed by the board of the board by the article. तो ये जो मैक्सिमम स्ट्रेंथ जो है उससे ज़्यादा नहीं रह सकते हैं। नेक्स्ट है अल्टरनेट डायरेक्टर। अल्टरनेट डायरेक्टर अभी हमने आपको बताया था वैकल्पिक अगर हम निकालते हैं तो इस कंडीशन के अंदर आपका ऑथर जो कंपनी का आर्टिकल है वो कंपनी को अलाउ करना चाहिए इस चीज़ के लिए। उसके साथ साथ जो पर्सन होल्ड कर रहा है जगह और दूसरे व्यक्ति की होल्ड कर रहा है वो, उसको ये ध्यान में रखना है। और जो दूसरा जो व्यक्ति गया है जिसकी जगह उसको रखा है उसका टाइम पीरियड थ्री मंथ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और उसके साथ साथ अल्टरनेट डायरेक्टर्स अगर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर की जगह आया है तो उसके पास भी वही क्वालिफिकेशन होनी चाहिए जो कि एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर की होती है। और जैसे ही वो व्यक्ति जो जो मेन पर्सन था जो गया था कंपनी को छोड़कर, अगर वो लौटता है और उसके लौटते ही जो अल्टरनेट डायरेक्टर है वो ऑटोमेटिकली उसको हट जाना पड़ता है। उसके साथ साथ ऑटो अगर the term of the office of original director is determined before he returns to India, अगर उसके ऑफ इंडिया के आने से पहले उसका जो टर्म है वो डिटरमाइन हो जाता है तो in such a case any provision of the automatically reappointment of retiring director shall apply to the original and not to the alternate director. तो ऑटोमेटिकली उसी के ऊपर सारे प्रोविजंस लागू होंगे। Directors for filling casual vacancies, जो कैजुअल वैकेंसी है उसको भी फिल करनी पड़ती है। Nominee director, the board of director must appoint any such directors जो कि नॉमिनी ऑफ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस का को रिप्रेजेंट कर रहा हो वो। तो ये सारे आपका appointment of directors by board के uh, चार तरीके के डायरेक्टर्स अपॉइंट बोर्ड कर सकता है। अब आता है असाइनमेंट। आपको असाइनमेंट करना है। मेथड्स क्या है डायरेक्टर्स के अपॉइंटमेंट के, और उसके साथ साथ क्या appointment and reappointment of rotational directors के प्रोविजंस क्या है आपको वो भी पढ़ने हैं। Thank you so much.